Hello welcome to our YouTube channel. So दोस्तों, आज भारत का World Athletics Championship में क्या रिजल्ट रहा, इस वीडियो में हम उसके बारे में बात करेंगे। आज भारत का men's four into four hundred metre relay race का इवेंट था। इसमें भारत छठे स्थान पर रहा। इस रेस को पूरा करने में इंडिया की टीम ने three minute seven point two nine seconds लिए और फाइनल के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाया। वहीं दूसरा इवेंट मेंस ट्रिपल जंप का फाइनल था, जिसमें भारत की तरफ से एल्डोस पॉल कम्पीट करते नजर आए। उनका बेस्ट अटैम्प्ट 16.79 मीटर रहा, वो नाइन्थ पोजीशन पे रहे। आज भारत का आखिरी इवेंट जैवलिन थ्रो का था। इसमें भारत के दो प्लेयर कम्पीट कर रहे थे। रोहित यादव की बात करें तो उनका बेस्ट अटैम्प्ट 78.72 मीटर रहा, वो टेंथ पोजीशन पे रहे। वहीं ओलंपिक मेडलिस्ट neeraj chopra की बात करें तो उनका बेस्ट अटैम्प्ट 88.13 मीटर रहा। इसके साथ ही उन्होंने सेकंड पोजीशन हासिल करी और इंडिया के लिए सिल्वर मेडल जीता। वो अंजू बॉबी के बाद दूसरे इंडियन प्लेयर है जिन्होंने इस चैंपियनशिप में मेडल जीता है। उम्मीद करते हैं वो आगे इंडिया के लिए ऐसे ही मेडल जीतते रहें। Okay, thank you. Sports related news के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। बाय।